तो फ्रेंड्स चलिए आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप मोबाइल को फुल रीसेट मार सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, मोबाइल को फुल रीसेट मारने के लिए आपको कुछ बातों का पहले ध्यान देना जरूरी है। फ्रेंड्स सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के जीमेल आईडी को रिमूव कर देना है। अगर आपको अपने जीमेल आईडी का पासवर्ड पता है तो ठीक है, अगर आपको जीमेल आईडी का पासवर्ड नहीं पता है तो आप अपने जीमेल आईडी को पहले रिमूव कर लीजिए। नहीं तो जब भी आप अपने मोबाइल को फुल रीसेट मारेंगे तो फिर आपको वो बार बार पासवर्ड मांगेगा, उस समय आपको पासवर्ड लॉगिन करने में दिक्कत होगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब आपको हम बताते हैं कैसे आपको अपने जीमेल आईडी को रिमूव करना है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा गूगल का, तो आपको इस गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जितना भी जीमेल आईडी होगा सारा यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। इसके बाद इस एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जितने भी जीमेल आईडी होगा यहाँ पे शो कर जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे manage account on this device वाला ऑप्शन होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये जीमेल आईडी है, आपको यहाँ से इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन दिखेगा डिलीट का, तो आपको इस डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से एक बार फिर से डिलीट कर देना है। इस तरह से आपका जीमेल आईडी यहाँ से रिमूव हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स इस घबराने की कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको इसमें लॉगिन करके दोबारा से दिखाऊंगा कि इसमें आपको रीसेट मारने के बाद जीमेल आईडी को कैसे लॉगिन करना है। तो इसके लिए फ्रेंड्स अब मैं यहाँ से फिर से होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ और आपको फिर से अब सेटिंग पे जाना है, क्योंकि अब मैं अपने जीमेल आईडी को यहाँ से रिमूव कर दिया हूँ। याद रहे फ्रेंड्स, जब भी आप अपने फ़ोन को रीसेट करेंगे यहाँ पे आपके मोबाइल में जितना भी होगा कॉन्टैक्ट, डाटा, फोटो सब कुछ डिलीट हो जाएगा। तो आपको पहले कॉन्टैक्ट को रिमूव कर लेना अपने जीमेल आईडी में, या फिर कॉपी करके कहीं पे भी आपको व्हाट्सएप पे सेंड कर देना ताकि आपका कॉन्टैक्ट बचा रहे। तो फ्रेंड्स चलिए अब मैं आपको फ़ोन को रीसेट मार के दिखाऊंगा कैसे आपको फ़ोन को रीसेट मारना है। तो फ्रेंड्स आपका कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, oppo, vivo, रेडमी या फिर कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, आपको यहाँ पे सेटिंग में नहीं जाना है, आपको यहाँ पे सर्च करना है बैकअप एंड रीसेट। तो B A C K U P ऐसे लिखना है बैकअप, या फिर बैकअप से नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे सीधा लिखना R E S E T reset. Reset लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आ गया बैकअप एंड रीसेट, और यहाँ पे ये भी दिखा देगा ये बैकअप एंड रीसेट वाला ऑप्शन जो है किसमें है। तो इसमें दिखा रहा है, देखिए ये एडिशनल वाला सेटिंग है। अगर हम एडिशनल सेटिंग में जाएंगे तो हमको बैकअप एंड रीसेट मिल जाएगा। इसी इसी तरह से जब आप रीसेट लिखेंगे तो आपका ये दिखा देगा कि ये वाला ऑप्शन बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन किस में है। तो चलिए अब हम आपको यहाँ से दिखा देते हैं। जैसे मैंने यहाँ से इसे बैक किया और बैक करने के बाद यहाँ से एडिशनल सेटिंग में गया, देखिए एडिशनल सेटिंग को यहाँ से क्लिक किया। एडिशनल सेटिंग को क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिखा दिया बैकअप एंड रीसेट, तो इसको यहाँ से क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे दिया हुआ है फ्रेंड्स बैकअप एंड रिस्टोर, एक ऑप्शन ऊपर में भी दिया हुआ है, तो इसको हम क्लिक करेंगे। इसको हम फिलहाल नहीं करते हैं। यहाँ पे देखिए हमें फुल रीसेट मारना है, तो मैं रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग पे क्लिक करना पड़ेगा, erase all data on phone, तो इसको मैं यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा रहा है erase all data and deletable apps, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना। ध्यान रहे फ्रेंड्स एक बार फिर से आपका यहाँ से पूरा डाटा ही क्लीन हो जाएगा, कुछ भी कॉन्टैक्ट नहीं रहेगा। तो फिर मैं इसको यहाँ से कंफर्म होने के बाद आपको इरेज डाटा पे क्लिक कर देना है, फिर से इरेज डाटा पे क्लिक कर देना है। इरेज डाटा पे क्लिक करने के बाद आपका फ़ोन कुछ देर के लिए स्विच ऑफ हो जाएगा और ये प्रोसेसिंग में चला जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स ये स्विच ऑफ होने के बाद ऑटोमेटिक रीस्टार्ट हो जाएगा और रीस्टार्ट होने के बाद भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो मैं वीडियो को थोड़ा सा यहाँ पे स्पीड कर दूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखते रहिए फिर आपको कैसे सेटअप करना है। इस तरह से कुछ आएगा वाइपिंग प्लीज वेट, तो इस तरह से आपको देखना है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो को फॉरवर्ड कर दूंगा। तो फ्रेंड्स जब भी आपका फ़ोन फुल रीसेट होने के बाद ये बिल्कुल न्यू फ़ोन हो जाएगा, जैसा फ़ोन आपका नया में था वैसा ही आ जाएगा। जो भी आपने ऐप अलग से इंस्टॉल किया होगा वो सारे ऐप यहाँ से डिलीट हो जाता है और जो पहले फ़ोन में आपको मिला था वो सारे ऐप्स आपको दिखने लगेगा। तो देखिए ये हो रहा है, रिस्टार्ट हो रहा है, थोड़ा टाइम लग रहा है। इसके बाद फ्रेंड्स रिस्टार्ट होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, तो आपको लैंग्वेज इंग्लिश ही रहने देना है। अगर आपको कोई अदर लैंग्वेज चाहिए तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फिर से फ्रेंड्स यहाँ पे दोनों पे टिक लगे रहने देना है और यहाँ पे फिर से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने पहले से वाईफाई कनेक्ट करके रखा है। अगर आपको वाईफाई चाहिए तो ठीक है, नहीं तो यहाँ पे स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली का यहाँ पे सिलेक्ट वाईफाई का ऑप्शन दिया है, इससे हमको कोई लेना देना नहीं है। हमें यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और ये एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ पे फेस आईडी, फिंगरप्रिंट या पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे, और नहीं तो यहाँ पे स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ से स्किप कर देंगे और यहाँ से फिर से स्किप कर देंगे। इस तरह से फ्रेंड्स आपको यहाँ पे फिर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिखा रहा है फ्रेंड्स कि import data from an old phone और set as a new Oppo phone. तो अगर आपको यहाँ पे जो पुराने फ़ोन का जो डाटा है अगर आप उसे इंपोर्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और अगर आपको न्यू फ़ोन बनाना चाहते हैं इसे तो आप यहाँ पे set as a new Oppo phone पे क्लिक करके आप यहाँ से आप अपने फ़ोन को बिल्कुल न्यू जैसा कर सकते हैं। और इसके बाद आपको ये सारा ऐप यहाँ पे दिखाएगा। अगर आप इसे इंस्टॉल करना चाहते हैं तो यहाँ पे इंस्टॉल ऑल का ऑप्शन है, इंस्टॉल ऑल पे क्लिक करके आप इसे इंस्टॉल करना चाहते हैं, और अगर आप इंस्टॉल नहीं करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे एक स्किप का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पे स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद फ्रेंड्स इस तरह का कुछ इंटरफेस आएगा और फिर आपको यहाँ पे welcome का लिखा हुआ है, welcome start your wonderful colours journey का ऑप्शन दिया और फिर यहाँ पे गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको फ़ोन को स्टार्ट कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा जो फ़ोन है इस तरह से बिल्कुल न्यू हो चुका है, इसमें कुछ भी नहीं है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, कॉन्टैक्ट में फ़ोन में कहीं भी कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स, तो दिखा दिया। और इस तरह से आपका फ़ोन में जो जो होगा सब कुछ डिलीट हो जाएगा। मेरे मोबाइल में अभी कोई फ़ोटो भी नहीं है, तो देखिए मैं फ़ोटो की गैलरी पे क्लिक करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप इसमें न्यू जीमेल आईडी को लॉगिन कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ से अपने मोबाइल के जीमेल में जाना है। तो मैं यहाँ से जीमेल को ओपन कर लेता हूँ और जीमेल को ओपन करने के बाद यहाँ से जीमेल को टच करना है। जीमेल को टच करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे गो इट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे प्लस का आइकॉन दिख रहा है, ऐड एंड ईमेल एड्रेस, आपको इस पर क्लिक करना है और आपको अपने ईमेल आईडी को इसमें ऐड कर देना है, जो भी ईमेल को आप ऐड करना चाहते हैं। तो इसके बाद यहाँ से गूगल वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे दिखा रहा है कि could not sign in, यहाँ पे जो नेटवर्क कनेक्शन है वो नहीं मिल रहा है, तो मैं यहाँ से इसे वाईफाई कनेक्ट कर देता हूँ। तो देखिए मैं इसे यहाँ से वाईफाई को कनेक्ट कर दिया। इसके लिए ये पासवर्ड मांग रहा है वाईफाई का, तो मैं यहाँ पे इस तरह से पासवर्ड डाल के फ्रेंड्स मैं इसे यहाँ से ज्वाइन कर दिया और वाईफाई कनेक्ट कर दिया। और अब चलिए मैं इसे यहाँ से क्या करता हूँ, अभी ये जीमेल पे चलता हूँ, जीमेल वाले फर्स्ट पेज पे, और इसको एक बार यहाँ से बैक करता हूँ और फिर से गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से ये चेकिंग करेगा और चेकिंग करने के बाद देखिए आगे का क्या इंटरफेस आता है। तो देखिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और आपको यहाँ पे ईमेल या फिर फ़ोन नंबर आपको डालना है। तो चलिए आपका जो भी ईमेल है आपको यहाँ पे ईमेल डाल देना है। आपको अपना ईमेल याद रहना चाहिए। अगर ईमेल याद नहीं है, भूल जाते हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पे फॉरगेट ईमेल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके फॉरगेट कर सकते हैं। लेकिन मुझे अपना ईमेल याद है तो मैं अपना ईमेल यहाँ पे डाल देता हूँ। फ्रेंड इस तरह से जब आप अपना जीमेल आईडी यहाँ पे डाल देंगे, इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको जीमेल आईडी का जो भी पासवर्ड है आपको यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है फ्रेंड्स तो आपको यहाँ पे देखिए फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन है, आप इस फॉरगेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हैं। फिलहाल मुझे पासवर्ड पता है तो मैं इसे यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड यहाँ पे डाल के और इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और इसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे यस I am इन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। Yes I am in option वाले क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से I agree का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जीमेल आईडी सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो देखिए आगे यहाँ पे फिर से एक्सेप्ट वाला ऑप्शन है, आपको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है। इस तरह से फ्रेंड्स हमारे जीमेल आईडी यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो चुका है और अब हमारा मोबाइल यूट्यूब, फेसबुक, गूगल भी इसमें चलाने के लिए रेडी है। तो देखिए यहाँ पे अपडेट गूगल प्ले सर्विस भी आ चुका है। तो अब आप यहाँ से गूगल, यूट्यूब कुछ भी चला सकते हैं और आपका फ़ोन फुल्ली रीसेट हो चुका है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बिल्कुल सही तरीके से समझ में आया होगा, कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। फिर भी अगर आपको कोई सवाल है या सुझाव है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर कुछ बताना चाहते हैं तो आप अपनी सलाह दे भी सकते हैं। आपका सवाल या सुझाव हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरह के आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।